Welcome students to our YouTube channel Kavita's study Adda. Students, आज हम देखेंगे क्लास टेंथ साइंस का चैप्टर थर्टीन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के अभ्यास प्रश्नोत्तर। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन किसी लंबे विद्युत धारावाही तार के निकट चुंबकीय क्षेत्र का सही वर्णन करता है? ए ऑप्शन, चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखाएँ तार के लंबवत होती हैं। बी ऑप्शन, चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखाएँ तार के समांतर होती हैं। सी ऑप्शन, चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखाएँ अरीय होती हैं जिनका उद्भव तार से होता है। और डी ऑप्शन, चुंबकीय क्षेत्र की संकेंद्रीय क्षेत्र रेखाओं का केंद्र तार होता है। तो स्टूडेंट्स, हमने क्रियाकलाप में इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ लिया था। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, चुंबकीय क्षेत्र की संकेंद्रित क्षेत्र रेखाओं का केंद्र तार होता है। नेक्स्ट है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की परिघटना आधारित होगी। किसी वस्तु को आवेशित करने की प्रक्रिया है। किसी कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने की प्रक्रिया है। कुंडली तथा चुंबक के बीच आपेक्षिक गति के कारण कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न करना है। और डी ऑप्शन है, किसी विद्युत मोटर की कुंडली को घूर्णन कराने की प्रक्रिया है। तो इसका ऑप्शन सी सही होगा, कुंडली तथा चुंबक के बीच आपेक्षिक गति के कारण कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न करना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रकथनों में कौन सा सही है तथा कौन सा गलत है, इसे प्रकथन के सामने अंकित कीजिए। फर्स्ट है, विद्युत मोटर यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। ये हमारा ऑप्शन गलत है, ये सेंटेंस जो है वह असत्य है। बी, विद्युत जनित्र वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, सत्य ऑप्शन। सी, किस, किसी लंबी वृत्ताकार विद्युत धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र समांतर सीधी क्षेत्र रेखाएँ होती हैं, ये सत्य है। और डी, हरे विद्युत रोधन वाला तार प्रायः विद्युन्मय तार होता है, यह गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न करने के दो तरीकों की सूची बनाइए। चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के तरीके निम्न हैं: धारावाही चालक द्वारा, स्थायी चुंबक द्वारा और विद्युतमय चुंबक द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिनालिका चुंबक की भांति कैसे व्यवहार करती है? क्या आप किसी छड़ चुंबक की सहायता से किसी विद्युत धारावाही परिनालिका के उत्तर ध्रुव तथा दक्षिण ध्रुव का निर्धारण कर सकते हैं? पास पास लिपटे हुए तांबे के तार वाली अनेक फेरों वाली बेलनाकार आकृति परिनालिका कहलाती है। जब परिनालिका में से धारा प्रवाहित की जाती है तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ उत्पन्न होती हैं। ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ छड़ चुंबक से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के समान होती हैं। जब किसी छड़ चुंबक के विपरीत ध्रुव को बैटरी से जुड़े परिनालिका के सिरों के ओर ले जाते हैं तो छड़ चुंबक प्रतिकर्षित हो जाता है, क्योंकि समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण होता है। अतः बैटरी के ऋण सिरे से जुड़ा हुआ परिनालिका का सिरा उत्तरी ध्रुव तथा परिनालिका का अन्य सिरा दक्षिण ध्रुव की भांति व्यवहार करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मान लीजिए आप किसी चेंबर में अपनी पीठ को किसी एक दीवार से लगाकर बैठे हैं। कोई इलेक्ट्रॉन पुंज आपके पीछे की दीवार से चलने से सामने वाली दीवार की ओर क्षैतिजतः गमन करते हुए किसी प्रबल चुंबकीय क्षेत्र द्वारा आपके दाईं ओर विक्षेपित हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? उत्तर, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियमानुसार होगी। चेंबर के अंदर चुंबकीय क्षेत्र धारा के लंबवत रहता है, अर्थात इलेक्ट्रॉन की दिशा के विपरीत है। इस स्थिति में बल की दिशा ऊपरी मुखी या अधोमुखी हो सकती है। पिछली दीवार की ओर रहती है, क्योंकि ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन की दिशा पिछली दीवार से अगली दीवार की ओर है तथा फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियमानुसार चुंबकीय क्षेत्र अधोमुखी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत मोटर का नामांकित आरेख खींचिए, इसका सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए। विद्युत मोटर में विभक्त वलय का क्या महत्व है, बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत मोटर का नामांकित आरेख खींचिए, इसका सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए। विद्युत मोटर में विभक्त वलय का क्या महत्व है? सिद्धांत, यह धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करती है। किसी धारावाही कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तो चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है। संरचना, विद्युत मोटर में विद्युत रोधी तार की एक आयताकार कुंडली होती है। इसे क्षेत्र चुंबक के मध्य इस प्रकार रखते हैं कि भुजा ए बी तथा सी डी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रहें। कुंडली के दो सिरे विभक्त वलय के दो अर्ध भागों पी तथा क्यू से संयोजित होते हैं। विभक्त वलय के दो अर्ध भागों पी तथा क्यू से संयोजित होते हैं। पी तथा क्यू के बाहरी चालक सिरे क्रमशः दो स्थिर चालक ब्रशों एक्स तथा वाई से स्पर्श करते हैं। ब्रश एक्स तथा वाई बैटरी से जुड़े होते हैं। कार्यविधि, बैटरी से धारा प्रवाहित करने पर ब्रश एक्स से होते हुए धारा कुंडली ए बी सी डी में प्रवेश करती है तथा ब्रश वाई से होते हुए यह बैटरी के दूसरे टर्मिनल से बाहर जाती है। कुंडली में विद्युत धारा से विद्युत धारा ए से बी की ओर तथा भुजा सी डी में सी से बी की ओर प्रवाहित होती है। अतः ए बी तथा सी डी में विद्युत धारा की दिशाएँ विपरीत होती हैं। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियमानुसार धारावाही चालक भुजा ए बी पर आरोपित बल इसे नीचे की ओर, जबकि भुजा सी डी पर आरोपित बल इसे ऊपर की ओर ढकेलता है। इस प्रकार किसी अक्ष पर घूमने के लिए कुंडली तथा धुरी वामावर्त घूर्णन करते हैं। आधे घूर्णन में क्यू का संपर्क ब्रुश एक्स से तथा पी का संपर्क ब्रुश वाई से होता है। अब कुंडली में विद्युत धारा उत्क्रमित होकर पथ बी सी डी ए के अनुदिश प्रवाहित होती है। विद्युत धारा के अनुक्रमित होने पर दोनों दिशाओं, दोनों भुजाओं की दिशाएँ भी अनुक्रमित हो जाती हैं। इस प्रकार कुंडली की भुजा ए बी पर ऊपर की ओर बल लगता है तथा भुजा सी डी पर नीचे की ओर बल लगता है। अतः कुंडली तथा धुरी उसी दिशा में आधा घूर्णन पूरा कर लेती हैं। प्रत्येक आधे घूर्णन के पश्चात विद्युत धारा के उत्क्रमित होने का क्रम चलता रहता है, जिसके फलस्वरूप कुंडली तथा धुरी निरंतर घूर्णन करते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसी कुछ युक्तियों के नाम लिखिए जिनमें विद्युत मोटर उपयोग किए जाते हैं। उत्तर, विद्युत मोटर का उपयोग विद्युत पंखों, रेफ्रिजरेटरों, विद्युत मिश्रकों अर्थात मिक्सर, वॉशिंग मशीनों, कंप्यूटरों, एम पी थ्री प्लेयर आदि में किया जाता है। विद्युत मोटर एक ऐसी घूर्णन युक्ति है जिसमें विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई विद्युत रोधी तांबे के तार की कुंडली किसी गैल्वेनोमीटर से संयोजित है, क्या होगा यदि कोई छड़ चुंबक, यहाँ पर आपको स्थितियाँ दी जा रही हैं। पहली, कुंडली में धकेला जाता है। जब छड़ चुंबक को कुंडली के अंदर धकेला जाता है तो कुंडली में क्षणिक विद्युत धारा उत्पन्न होती है, जिसके परिणाम स्वरूप गैल्वेनोमीटर की सुई में क्षणिक विक्षेप उत्पन्न होता है। सेकंड स्थिति, कुंडली के भीतर से बाहर खींचा जाता है। जब छड़ चुंबक को कुंडली के अंदर से बाहर खींचा जाता है तो विपरीत दिशा में क्षणिक विद्युत धारा उत्पन्न होती है तथा गैल्वेनोमीटर की सुई में पहली स्थिति के विपरीत दिशा में क्षणिक विक्षेप उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है, कुंडली के भीतर स्थिर रखा जाता है। जब कुंडली के अंदर चुंबक को स्थिर रखा जाता है तो धारा उत्पन्न नहीं होती तथा गैल्वेनोमीटर की सुई भी विक्षेपित नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो वृत्ताकार कुंडली ए तथा बी एक दूसरे के निकट स्थित हैं। यदि कुंडली ए में विद्युत धारा में कोई परिवर्तन करें तो क्या कुंडली बी में कोई विद्युत धारा प्रेरित होगी? कारण लिखिए। उत्तर, दो वृत्ताकार कुंडली ए तथा बी एक दूसरे के निकट हैं। जब कुंडली ए में धारा प्रवाहित करने पर करते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ परिवर्तित हो जाती हैं। परिणाम स्वरूप कुंडली बी के चारों ओर की चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ भी परिवर्तित हो जाती हैं। अतः विद्युत चुंबकीय प्रेरण के कारण कुंडली ए में विद्युत धारा में परिवर्तन करने पर कुंडली बी में भी परिवर्तन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित की दिशा को निर्धारित करने वाला नियम लिखिए। पहला, किसी विद्युत धारावाही सीधे चालक के चारों ओर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। इस सेंटेंस पर मैक्सवेल का या दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम लागू होगा।
किसी चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत स्थित विद्युत धारावाही सीधे चालक पर आरोपित बल। उत्तर, फ्लेमिंग के दाएँ बाएँ हाथ के नियम पर यह कार्य करेगा। थर्ड कंडीशन, किसी चुंबकीय क्षेत्र में किसी कुंडली के घूर्णन करने पर उस कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत धारा। उत्तर, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम पर आधारित होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नामांकित आरेख खींचकर किसी विद्युत जनित्र का मूल सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए, इसमें ब्रुशों का क्या कार्य है? उत्तर, विद्युत जनित्र यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतर बदलता है। सिद्धांत, जब किसी कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र के बीच घुमाया जाता है तो प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होती है। प्रेरित विद्युत धारा के कारण विद्युत का उत्पादन होता है। संरचना, विद्युत जनित्र में एक घूर्णी आयताकार कुंडली ए बी सी डी होती है। इसे दो स्थायी चुंबकों के बीच रखते हैं। कुंडली के सिरे सिरे दो वलयों आर वन तथा आर टू से संयोजित होते हैं। स्थिर चालक ब्रुश बी वन व बी टू को वलयों आर वन व आर टू पर दबाकर रखा जाता है। ब्रुशों के बाहरी सिरे बाहरी परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह दर्शाने के लिए गैल्वेनोमीटर से जुड़े होते हैं। कार्यविधि, जब दो वलयों को जब दो वलयों से जुड़ी धुरी को इस प्रकार घुमाते हैं कि कुंडली की भुजा ए बी ऊपर की ओर तथा सी डी नीचे की ओर हो है तो स्थायी चुंबक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र में गति करती है तो कुंडली चुंबकीय क्षेत्र रेखा रेखाओं को काटती है। जब कुंडली को दक्षिणावर्त घुमाया जाता है तो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियमानुसार ए बी तथा सी डी भुजा में दिशाओं के अनुदिश प्रेरित विद्युत धाराएँ उत्पन्न होने लगती है। इस प्रकार कुंडली में ए बी सी डी दिशा में प्रेरित विद्युत धारा प्रवाहित होती है। बाह्य परिपथ में बी टू से बी वन दिशा की ओर धारा प्रवाहित होती है। अर्धघूर्णन के पश्चात भुजा सी डी ऊपर की ओर तथा भुजा ए बी नीचे की ओर जाने लगती है। अब धारा की दिशा डी सी बी ए होती है। अब बाह्य परिपथ में धारा ब्रुश बी वन से बी टू की ओर प्रवाहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विद्युत परिपथ में लघुपतन कब होता है? उत्तर, जब परिपथ का प्रतिरोध बहुत कम हो जाता है तथा धारा का प्रवाह उच्च हो तो लघुपतन हो सकता है। ऐसा तब होता है जब एक ही प्लग सॉकेट में अनेक उपकरणों को जोड़ा जाए तथा उच्च अनुमतांक को निम्न अनुमतांक के परिपथ से जोड़ा जाता है, तब विद्युतमय तार और उदासीन तार का विद्युत रोधी आवरण हट सकता है और दोनों एक दूसरे के संपर्क में आ जाते हैं या परिपथ में अकस्मात धारा का प्रवाह बढ़ जाता है तो भी लघुपतन हो सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भूसंपर्क तार का क्या कार्य है? धातु के आवरण वाले विद्युत रोधी साधित्रों को भूसंपर्कित करना क्यों आवश्यक है? उत्तर, भूसंपर्क तार अतिरिक्त विद्युत क्षरण से लगने वाले आघात से उपयोगकर्ता को बचाता है। धातु के आवरणों से संयोजित भूसंपर्क तार विद्युत धारा के लिए अल्प प्रतिरोध का चालन पथ प्रस्तुत करता है। इससे यह सुनिश्चित हो जाता है कि साधित्र के धात्विक आवरण में धारा का क्षरण होने पर उस साधित्र का विभव भूमि के विभव के बराबर हो जाएगा। परिणाम स्वरूप साधित्र को उपयोग करने वाला व्यक्ति तीव्र विद्युत आघात से सुरक्षित बच जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत फ्यूज क्या होता है? इसकी बनावट का सचित्र वर्णन कीजिए, इसकी क्रियाविधि भी बताइए। विद्युत फ्यूज विद्युत फ्यूज वह युक्ति है जिसकी सहायता से किसी विद्युत परिपथ में होकर जाने वाली धारा की अधिकतम सीमा नियंत्रित की जा सकती है। यह उच्च प्रतिरोध एवं कम गलनांक की मिश्र धातु का छोटा तार एफ होता है, जो पोर्सलिन होल्डर के दोनों टर्मिनलों टी वन व टी टू के बीच कसा हुआ रहता है। इस होल्डर को पोर्सलिन केसिंग में लगा देते हैं। यह परिपथ में गर्म तार के साथ श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। यह परिपथ में नर्म तार के साथ श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। क्रियाविधि, जब परिपथ में अतिभारण या लघुपतन के कारण बहुत अधिक धारा प्रवाहित होती है, तब फ्यूज का तार गर्म होकर पिघल जाता है, जिससे परिपथ टूट जाता है और धारा बंद हो जाती है। इसका उपयोग विद्युत उपकरण की सुरक्षा के लिए किया जाता है। स्टूडेंट्स, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।